दोस्तों नमस्कार, मैं हूं महेंद्र और आप देख रहे हैं mahendras travel vlog. Uttar Pradesh भले ही कई दूसरे मामलों में देश के कई राज्यों से पीछे हो, लेकिन पर्यटन के लिहाज से नंबर वन है। ayodhya के श्री राम मंदिर के बनने के बाद यूपी ने लंबी छलांग लगाई है। छह महीने में साठ फीसदी डोमेस्टिक टूरिस्ट बढ़े हैं और फॉरेन टूरिस्ट की बात करें तो फॉरेनर्स चालीस फीसदी बढ़े हैं। यूपी के जो रिलीजियस सिटीज हैं उसमें डोमेस्टिक टूरिस्ट की संख्या बड़ी तेजी से बढ़ी है, जबकि जो हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं वहां पर फॉरेनर्स खूब घूमने आ रहे हैं। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से पहले दो हज़ार तेईस जनवरी से जून तक के बीच जो आंकड़ा है वो उन्नीस दशमलव पाँच तीन करोड़ लोग देश के कोने कोने से यूपी आए। वहीं दो हज़ार चौबीस में जनवरी से जून तक करीब बत्तीस दशमलव दो आठ करोड़ लोग यूपी आए, यानी बहुत बड़ा इजाफा रहा। कहाँ उन्नीस दशमलव पाँच तीन करोड़ लोग आए थे पूरे साल, वहीं सिर्फ छह महीने में बत्तीस दशमलव दो आठ करोड़ लोग यूपी में आ चुके थे। अगर विदेशी पर्यटकों की बात की जाए तो दो हज़ार तेईस में जनवरी से जून के बीच फॉरेनर्स आए करीब छह दशमलव सात लाख और दो हज़ार चौबीस में जून तक दस दशमलव तीन छह लाख आए फॉरेनर्स। तो ये भी आंकड़ा जो है काफी अच्छा आंकड़ा है। इस आंकड़ों को देखने से पता चलता है कि जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं वो साठ फीसदी बढ़े हैं और विदेशी टूरिस्ट चालीस फीसदी बढ़े हैं। पर्यटन विभाग के आंकड़े देखने से ये बात पता चलती है कि दो हज़ार बाईस में पूरे साल में यूपी में बत्तीस दशमलव एक आठ करोड़ पर्यटक आए थे और दो हज़ार चौबीस के जून तक आंकड़े बताते हैं कि यूपी में बत्तीस दशमलव नौ आठ करोड़ पर्यटक आए, यानी कि छह महीने में करीब तैंतीस करोड़ टूरिस्ट यूपी आए। यदि पर्टिकुलरली ayodhya की बात करें तो उसने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिए हैं। श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद ayodhya जाने वालों ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। प्रदेश के सभी शहरों में इतने पर्यटक नहीं पहुंचे जितने ayodhya पहुंचे। आंकड़ों के मुताबिक शुरुआत के छह महीने में ayodhya पहुंचने वालों की संख्या दस दशमलव नौ नौ करोड़ यानी करीब ग्यारह करोड़ पहुंच गई। केवल जनवरी में ही छह दशमलव नौ आठ करोड़ लोगों ने ayodhya में दर्शन किए। अब अगर ये आंकड़ा देखा जाए तो एक महीने में जो सात करोड़ लोग करीब ayodhya पहुंचे, ये रिकॉर्ड है। एक महीने में इतने ज्यादा लोग एक शहर में कभी नहीं पहुंचे। दूसरे नंबर पर है बनारस यानी कि kashi. यहाँ छह महीने में चार दशमलव पांच नौ करोड़ टूरिस्ट पहुंचे हैं। इनमें एक दशमलव तीन तीन लाख विदेशी टूरिस्ट हैं। फॉरेन टूरिस्ट के मामले में agra हमेशा नंबर वन रहता है, इस साल भी है। ayodhya में जनवरी से जून दो हज़ार चौबीस में जहां सिर्फ दो हज़ार आठ सौ इक्यावन विदेशी आए, वहीं agra में ये संख्या सात लाख रही। दूसरे नंबर पर एक दशमलव तीन तीन लाख पर्यटकों के साथ बनारस रहा और mathura तीसरे नंबर पर रहा। यहाँ आए करीब उनचास हजार छह सौ उन्नीस पर्यटक।
जनवरी से जून दो हज़ार चौबीस के बीच प्रमुख शहरों में पर्यटकों का आंकड़ा कुछ इस प्रकार है। ayodhya आए करीब दस दशमलव नौ नौ करोड़ लोग, वो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं। और विदेशी टूरिस्ट की बात करें तो करीब दो हज़ार आठ सौ इक्यावन विदेशी टूरिस्ट आए। और varanasi जो डोमेस्टिक टूरिस्ट आए वो करीब चार दशमलव पाँच नौ करोड़ आए और विदेशी टूरिस्ट एक दशमलव तीन तीन लाख आए। prayagraj घूमने आए जो चार दशमलव पाँच तीन करोड़ डोमेस्टिक टूरिस्ट और तीन हजार छह सौ अड़सठ फॉरेन टूरिस्ट आए। mathura आए तीन करोड़ सात हजार डोमेस्टिक टूरिस्ट और उनचास हजार छह सौ उन्नीस आए फॉरेन टूरिस्ट। agra जो आए उनमें उनहत्तर दशमलव आठ चार लाख डोमेस्टिक टूरिस्ट आए और सात दशमलव जीरो तीन लाख फॉरेन टूरिस्ट आए। तो ये आंकड़ा आपका बड़ा अच्छा है, क्योंकि टूरिज्म के लिहाज से उत्तर प्रदेश में अब लोग आ रहे हैं और बड़ी तादाद में आ रहे हैं। और अगर यूपी में दो हज़ार बीस के आंकड़ों से दो हज़ार चौबीस के आंकड़ों की तुलना की जाए तो दो हज़ार बीस में जो डोमेस्टिक टूरिस्ट थे वो आठ दशमलव छह करोड़ थे और विदेशी आठ दशमलव नौ लाख थे। कुल आठ दशमलव सात करोड़ टोटल टूरिस्ट आए थे यूपी में। और अगर दो हज़ार चौबीस में ये आंकड़ा देखें तो जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं वो कई गुना बढ़ गए, बत्तीस दशमलव दो आठ करोड़, वो भी छह महीने जून तक का आंकड़ा है। इतने टूरिस्ट तो केवल घरेलू टूरिस्ट आ गए और विदेशी दस दशमलव तीन छह लाख, कुल मिला के बत्तीस दशमलव नौ आठ यानी करीब करीब तैंतीस करोड़ टूरिस्ट छह महीने के अंदर आ गए दो हज़ार चौबीस में। तो ये आंकड़ा बहुत ही उत्साहजनक आंकड़ा है और ये आंकड़ा देख के तो यही लगता है कि अगर सरकारें टूरिज्म को बढ़ावा दें तो रोजगार और रेवेन्यू के लिए एक अच्छा जरिया ये हो सकता है, क्योंकि जब कोई टूरिस्ट आता है तो पैसे खर्च करता है और उससे रोजगार पैदा होता है। टूरिज्म इंडस्ट्री को बहुत बढ़ावा मिलता है, तमाम लोग टूरिज्म इंडस्ट्री में लगे होते हैं। और अगर सरकारें थोड़ी सी पहल करें, अच्छा माहौल बनाएं, तो निश्चित तौर पर टूरिज्म एक जो सेक्टर है ये रोजगार और रेवेन्यू के लिए बहुत अच्छा बन सकता है। तो दोस्तों, आज के इस जानकारी भरी वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। Thanks, bye bye.